हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की WORKSHEET। आज की WORKSHEET आपकी WORKSHEET नंबर 96, ये फोर्थ क्लास की WORKSHEET है इंग्लिश की, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना सेक्शन फिल करना है, सेक्शन ए बी सी जो भी आपका सेक्शन हो। फोर्टीन सॉरी 24 अक्टूबर की आपकी डेट, डेट शीट, सॉरी WORKSHEET है और ये है टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है आपकी यूनिट फर्स्ट नेहाज अलार्म से, ठीक है। स्टूडेंट नेम यहाँ पे आपको फिल करना है, टीचर नेम आपको यहाँ पे फिल करना है। फैकअप पोएम पढ़ी थी हमने, जिसके राइटर कौन थे? सी फ्लेचर, फ्लेचर, ठीक है बच्चों। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। Dear students, by now you must have understood that waking up early in the morning is a healthy habit. We can hear different types of sound in the morning when you wake up in the morning. Sounds do you hear? ठीक है, आप जब सुबह जल्दी उठते हैं तो आपको बहुत सारी जो नेचुरल चीज़ें होती हैं, जो नेचुरल चीज़ों की आवाज़ होती है वो आपको सुनाई देती हैं, ठीक है। तो आपको जल्दी उठ के ये आवाज़ सुननी है। क्या आपने कभी सुना है इन आवाज़ों को? तो चलिए देखते हैं कि आपको मॉर्निंग में कौन-कौन सी आवाज़ें सुनाई देती हैं, ठीक है, नेचुरल की। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। ये देखिए, ये रहा आपका आंसर। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, go for a morning walk, morning walk के लिए जाएं। Listen to the sounds of, listen to the sounds you hear like rustling of leaves, wind blowing, chirping of birds, sound of footsteps. आप किस किस की आवाज़ सुनते हैं? जैसे पत्तियाँ पेड़ से टकरा रही होती हैं उसकी आवाज़ आती है आपको, हवा बह रही होती है उसकी आवाज़ आती है आपको, चिड़ियाँ चीं-चीं कर रही होती हैं उनकी आवाज़ आती है आपको। और जब आप चल रहे होते हैं तो आपकी खुद की चलने की आवाज़ आती है, आपके पैरों की चलने की आवाज़ आती है। तो ये आपकी सारी, ये आपको मॉर्निंग में जब आप मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं तो ये आपको सारी आवाज़ें सुनाई देती हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, दिया गया है, categorize, categorize the sound that you hear in the morning into the column given below. आपको इनको दो कॉलम में कैटेगराइज करना है, ठीक है, मतलब दो कॉलम बनाने हैं, sound that you hear inside the home और sound that you hear outside the home. आप घर में कौन सी चीज़, कौन से साउंड सुनते हैं और घर के बाहर कौन से साउंड सुनते हैं, ठीक है, ये आपको कैटेगराइज करना है। ये देखिए, ये आइडिया बॉक्स दे रखा है आपके लिए, ठीक है, इस बॉक्स से देख के आपको कैटेगराइज करना है इनको। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। देखिए बच्चों, यहाँ क्या है, अ स्कूकी डोर, ठीक है, डोर की आवाज़ आती है, और टॉयलेट फ्लशिंग, जो टॉयलेट में फ्लशिंग की आवाज़ होती है, ठीक है, वो आती है, अ सीलिंग फ़ैन टर्निंग, ठीक है, फ़ैन चलने की आवाज़ आती है। और देखिए आउटसाइड द होम क्या है, a bell on a bicycle, जब बाईसाइकिल चलाते हैं तो उसकी रिंग होती है, बेल होती है, उसकी आवाज़ आती है। कार हॉर्न की आवाज़ आती है। द वेपर्स और, और टर्न सिग्नल्स ऑन अ कार, और जब सिग्नल्स ऑन होते हैं तो वो अपनी कार को क्या करते हैं, ऑन करते हैं, तो उनकी आवाज़ आती है, ठीक है बच्चों। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया गया है आपकी WORKSHEET में।
ये देखिए third question sorry second question है आपका let's understand and use of and and but ठीक है यूज़ किसका यूज़ सीखना है आपको? एंड और बट का। From the little conversation below ये छोटी सी कन्वर्सेशन दे रखी है, इससे आपको एंड और बट का यूज़ सीखना है। ठीक है बच्चों तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Radha I have brought some sweets I will distribute them to my friends मैंने कुछ स्वीट्स खरीदा हैं, उनको मैं किसके बीच बांटूँगी? अपने फ्रेंड्स के बीच। ठीक है? Raman I have also brought some sweets Raman भी क्या कहता है? मैंने भी स्वीट्स खरीदे मैंने भी मिठाई खरीदी है and and I too will distribute them और आई टू का मतलब हो गया मैं भी मैं भी क्या करूँगा, इन्हें डिस्ट्रीब्यूट करूँगा। ठीक है? तो ये टू का मतलब जो है यहाँ पे क्या आ रहा है? भी। ठीक है? और आई का मतलब मैं मैं भी इनको डिस्ट्रीब्यूट करूँगा। ठीक है बच्चों? तो देखिए, यहाँ पे कौन सा वर्ड है आपका? एंड तो चलिए एंड के बारे में समझते हैं। And is use for linking word और सेंटेंसेस जो एंड होता है वो किसके लिए यूज़ होता है? किसी दो वर्ड या फिर किसी सेंटेंस को लिंक करने के लिए मतलब उनको ज्वाइन करने के लिए। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ किस, क्या बोला है? रमन ने कि मैंने भी कुछ मिठाइयाँ खरीदी हैं और उनको मैं भी कहाँ बांटूँगा? अपने फ्रेंड्स के बीच बांटूँगा। तो ये देखिए, ये दो सेंटेंस है अलग अलग अपने फ्रेंड्स के बीच बांटूँगा और मैंने भी कुछ मिठाइयाँ खरीदी। तो इन दोनों को बीच इनके बीच लिंकिंग कौन कर रहा है? एंड वर्ड ठीक है बच्चों? चलिए बी सेंटेंस पे कर चलते हैं। बी सेंटेंस है Sameer I want to play it is dark outside मैं खेलना चाहता हूँ, पर बाहर क्या है? अंधेरा है। ठीक है? तो जॉन क्या बोलता है? I too want to play मतलब मैं भी खेलना चाहता हूँ। अभी टू का मीनिंग आपको मैंने यहाँ बताया। तो ये बोल जॉन बोलता है, मैं भी खेलना चाहता हूँ but it is dark outside लेकिन बट का मतलब क्या होता है? लेकिन बाहर क्या है? अंधेरा है। ठीक है? तो देखिए, अब यहाँ पे कौन सा वर्ड यूज़ हुआ? बट तो अब हम बट के बारे में समझते हैं। But is use to connect sentence and that express opposite idea but क्या होता है? ऐसे सेंटेंस को एक्सप्रेस करता है मतलब बट ऐसे सेंटेंस को कनेक्ट करता है जो कि अपोजिट आइडिया एक्सप्रेस कर रहे हो मतलब उल्टा आइडिया एक्सप्रेस कर रहे हो। जैसे कि यहाँ पे क्या है, जो जॉन है वो खेलना जाना चाहता था, लेकिन वो नहीं जा सकता क्योंकि बाहर क्या है, अंधेरा। तो मतलब ये अपोजिट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे किसका यूज़ किया है? बट का, ठीक है बच्चों। तो चलिए आगे देखते हैं। Choose the appropriate word in the brackets to complete the following sentences and और बट। और यहाँ पे देखिए आपको ब्रैकेट्स दे रखे हैं, ये ब्लैंक्स दे रखे हैं। ब्लैंक्स में को वर्ड भरने हैं, जो भी ये ब्रैकेट में वर्ड दे रखे हैं उनमें से कोई वर्ड चूज़ करके, ठीक है, एंड और बट। चलिए फिल करते हैं। फ्रूट्स टेस्ट गुड, ठीक है, फ्रूट का टेस्ट कैसा? अच्छा है।
डैश आर हेल्दी टू, और ये हेल्दी भी हैं। ठीक है, तो देखिए दोनों अलग अलग सेंटेंस है ना, इनका तो कोई उल्टा मीनिंग बन ही नहीं सकता। टेस्ट भी अच्छा है और हेल्थ के लिए भी गुड है, तो यहाँ क्या यूज़ होगा? एंड। ठीक है, दोनों को अगर लिंक करना है तो क्या यूज़ करेंगे हम? And fruit taste good and are healthy too. ठीक है, मतलब ये इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और ये हेल्दी भी है हमारे, हमारी हेल्थ के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा है Noor want to play outside. Noor क्या है, बाहर खेलना जाना चाहती है। डैश इट्स रेनी, यहाँ पे क्या आएगा? बट, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है इट्स रेनी, मतलब बाहर क्या है, बारिश हो रही है, तो बट वो खेलना चाहती है बाहर जाके, लेकिन बाहर क्या हो रही है, बारिश, तो बारिश में तो नहीं खेल सकती ना, तो इसलिए ये क्या है, नेगेटिव आ रहा है, मतलब ऑपोजिट आ रहा है। ये जाना चाहती है बट यहाँ नहीं जा सकती, तो क्या आ रहा है, अपोजिट आइडिया आ रहा है। तो मैंने आपको अपोजिट आइडिया के लिए क्या बताया था, बट। तो यहाँ पे आप लोग क्या लिखेंगे, बी यू टी बट। ठीक है बच्चों, तो चलिए नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। थर्ड सेंटेंस है दिस WORKSHEET इज़ नाइस, ये जो WORKSHEET है वो बहुत अच्छी है। डैश इट्स ईजी, ठीक है, इट्स का मतलब हो गया इट इज़ ईजी. ठीक है, ये WORKSHEET बहुत अच्छी है और ईजी है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एंड, ये दोनों अलग-अलग सेंटेंस हैं, तो इनका लिंकिंग किससे होगा, एंड से। तो यहाँ पे आप क्या फिल करोगे इस वाले में, एंड। ठीक है बच्चों, तो चलिए नेक्स्ट में देखते हैं। नेक्स्ट फोर्थ है आपका Aman thinks mathematics is difficult. Aman सोचता है कि मैथ्स बहुत डिफ़िकल्ट है, बहुत ज़्यादा हार्ड है, ठीक है, बहुत टफ है। डैश एंड बट आपको ब्रैकेट में दे रखा है, ही लाइक्स इट, बट फिर भी वो क्या उसे पसंद करता है। लेकिन जब उस वो बोल रहा है कि जब मैथ्स हार्ड है तो उसे उस मैथ्स को पसंद नहीं करना चाहिए, लेकिन वो क्या कर रहा है, मैथ्स को पसंद कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए अपोजिट आ गया ना, तो यहाँ, यहाँ पे क्या यूज़ होगा, बट। ठीक है बच्चों, यहाँ पे क्या यूज़ होगा, बट का। ठीक है बच्चों, तो आपको आई थिंक सो एंड और बट पता चल गया होगा क्या होता है और उसे कहाँ यूज़ करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए WORKSHEET खत्म हुई और देखते हैं क्या दे रखा है आपके अभिभावकों के लिए सुझाव। बच्चों को शारीरिक व्यवा-, व्यायाम करने के लिए प्रोत्साहित करें, मतलब आपको एक्सरसाइज करना चाहिए मॉर्निंग में। ठीक है बच्चों, तो चलिए ये WORKSHEET आपकी यहीं ख़त्म हुई और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट WORKSHEET के साथ। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली आगे की वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।